हेलो बच्चों, नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है शानदार, जिंदाबाद, ज़बरदस्त होंगे। आपका काम केवल पढ़ाई करना नहीं है, पढ़ाई के अलावा अगर आपको एक दो घंटे सिर्फ इस बात के लिए परेशान होना पड़े कि, कि मेरा फॉर्म सही है या गलत है, तो वो बुरा नहीं है, क्योंकि हम पढ़ाई कितनी भी चाहे कर लें और बहुत नज़दीक भी हम सिलेक्शन के पहुंच जाएं, चाहे मॉक में हम ढाई सौ भी करते रहें तीन सौ में से, लेकिन बच्चों अगर आपके फॉर्म में थोड़ी सी भी मिस्टेक रही तो वो आपका सरदर्द बनेगी ही बनेगी। तो इसलिए फॉर्म की गलतियों से आपको बचना ही बचना होगा, तभी आप अपने सिलेक्शन की उम्मीद करें, क्योंकि लास्ट में सिवाय पछताने के हमारे पास कुछ नहीं होगा। चाहे आप भर्ती बोर्ड के आगे फिर नाक रगड़िए, चाहे चिल्लाइए, चाहे रोइए, कुछ नहीं होगा। भर्ती बोर्ड बोलेगा मैंने चार दिन दिया था आपको करेक्शन करने के लिए फॉर्म में, करेक्शन पहले कभी नहीं दिया गया, मैंने पहली बार ऐसा रूल निकाला और आपको करेक्शन का मौका दिया, तब भी आपने करेक्ट नहीं किया। तो ये सिर्फ और सिर्फ आपकी कमी है, मेरी नहीं। तो बच्चे आप ना फिर कहीं कोर्ट में चैलेंज कर पाओगे ना कहीं भी। तो प्लीज़ अभी करेक्शन कर लें और करेक्शन बड़े ध्यान से करें, क्योंकि करेक्शन का मौका सिर्फ एक बार ही मिल रहा है। मेरी बात गौर से सुने, एक कॉलम में नहीं, चाहे पूरा फॉर्म करेक्ट कर दें, सारी डिटेल भर दें, कोई भी कॉलम में एडिट कर दें, सब में हो जाएगा। लेकिन उसको सबमिट अगर कर दिया आपने दोबारा करेक्शन को, फिर कोई करेक्शन नहीं कर पाओगे आप दोबारा। मतलब आपने देखा कि ठीक है, मेरी डिटेल सब ओके हो गई हैं, अब मैं इसको सबमिट कर देता हूं। इसका, इसका मतलब ये हो गया कि आपने UP Police को कह दिया कि मैंने करेक्ट फॉर्म भी, मैंने करेक्शन करके भी अपना फॉर्म अब आपको सबमिट कर दिया, अब ये बिल्कुल ठीक है। तो UP Police आपको दोबारा मौका नहीं देगी करेक्शन को भी ओपन करने का। वन टाइम है सिर्फ, एक कॉलम में नहीं, कॉलम कितने भी कर लो पर टाइम एक बार, एक बार सबमिट किया फिर करेक्शन नहीं कर सकते। चलिए अब करेक्शन की फीस, बहुत सारे बच्चों को डाउट आ रहा है, तो करेक्शन की कोई फीस नहीं है। ये कितना अच्छा काम किया है भर्ती बोर्ड ने, उसके लिए हम उनके आभारी हैं और होना भी चाहिए, क्योंकि बच्चों करेक्शन के लिए कोई फीस नहीं ली है, जबकि एसएससी भी लेता है, सब लोग करेक्शन की फीस लेते हैं। भर्ती बोर्ड ने आपसे करेक्शन की कोई फीस नहीं ली है, तो करेक्शन फी फ्री है, लेकिन एक ही बार करेक्शन कर सकते हो। बच्चों ये करेक्शन डेट।
नहीं बढ़ाई, 16 जनवरी ही रही लास्ट डेट। अब आप फॉर्म तो नहीं भर सकते, लेकिन बच्चों अब आपका जो करेक्ट ने पहले बोला कि 17 और 18, क्योंकि उनको लग गया कि उनके पास बच्चों ने भर भर के फोन किए भर्ती बोर्ड को कि मेरे फॉर्म में करेक्शन है जी, मेरे फॉर्म में करेक्शन है जी, मेरे फॉर्म में करेक्शन है। उनको लगा कि ये तो बहुत ज़्यादा करेक्शन आने वाले हैं, ये बच्चे अगर केवल 18 को किया तो साइट को हैंग कर देंगे, फिर किसी का भी करेक्शन नहीं हो पाएगा। तो उन्होंने किया कि 17 और 18 दोनों दिन करेक्शन के रख देते हैं, तो उन्होंने 17 और 18 दोनों दिन आपको करेक्शन का मौका दिया। लेकिन ये और भारी है, लगभग हर बच्चा ही चाहता कि मैं भी करेक्शन करूं, तो 17 से 20 कर दिया बच्चों। अब आप करेक्शन 4 दिन कर पाएंगे, या आपने फर्स्ट रजिस्टर कर दिया है लेकिन शुल्क जमा नहीं किया है तो शुल्क भी आप जमा कर पाएंगे। 17, 18, 19, 20 साइट ओपन हो चुकी है करेक्शन वाली, आप करेक्शन अब कर सकते हैं, किसी भी कॉलम में करेक्शन कर सकते हैं। ठीक है, ये कैसे पता किसी भी कॉलम में करेक्शन कर सकते हैं, ये उन्होंने एक दिन और दे दिया था अपना। देखिए आजकल जो भर्ती बोर्ड है ना, वो सारी चीजें ऑफिशियल ना निकाल करके अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल के माध्यम से काफी एक्टिव है। तो ये उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल से ये जानकारी डाली थी। ये क्या जानकारी है, एक तो ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन बच्चों में साथ में ये भी था, और उसका हमने ये हिंदी अनुवाद निकाल लिया है ताकि आप बच्चों को ये समझ में ना आए, इंग्लिश में लिखा था उन्होंने, आप हिंदी में भी इसको पढ़ सकते हो। ये मैंने आपको अनुवाद करके दे दिया है। Digilocker window is for those who uploaded scan documents before integration of DigiLocker. तो बच्चे इसका मतलब है कि digilocker विंडो उन लोगों के लिए है जिन्होंने digilocker के एकीकरण से पहले, एकीकरण ये ज्यादा हिंदी कर दिया इन्होंने, से पहले स्कैन किए गए दस्तावेज अपलोड किए थे। यानी digilocker को जब तक इसमें इन्वॉल्व हुआ, digilocker पहले काम नहीं कर रहा था, जब से digilocker ने काम करना शुरू किया उससे पहले जिन बच्चों ने अपलोड कर दिए थे, digilocker पर उपलब्ध प्रमाण पत्रों के लिए digilocker के माध्यम से अपलोड करना प्राथमिकता है। उन्होंने बोला कि अगर digilocker पे जो डॉक्यूमेंट्स उपलब्ध हैं, कुछ तो मान लो है ही नहीं digilocker पे, जो उपलब्ध हैं वो digilocker के माध्यम से ही करें, ये उन्होंने बोला।
शुरुआत में तो यही बोला था कि digilocker के माध्यम से ही करें। अब बच्चे कंफ्यूज, कहीं मैंने जो ऑफलाइन स्कैन कर दिया है अपना कागज लेकर के, अपनी दसवीं की मार्कशीट लेकर के या सनद लेकर के वो स्कैन कर दिए, क्या वो चलेंगी या नहीं चलेंगी, या मुझे भी digilocker से ही करना है। तो उन्होंने ये बोल दिया कि digilocker से कर दोगे तो अब ये प्राथमिकता तो है, अच्छी बात तो है, लेकिन ये अनिवार्य नहीं है, कंपलसरी नहीं है। अगर आपने नहीं किया है तो कोई बात नहीं, पर ऑफलाइन स्कैन कर दीजिए, अन्यथा सामान्य स्कैन, जो ऑफलाइन स्कैन की बात कर रहे हैं, तो स्वीकार किया जाएगा। अगर आपने digilocker से नहीं किया है तो इसमें कोई भी समस्या नहीं है, कर दोगे तो अच्छी बात है, प्राथमिकता है, नहीं करोगे तो स्वीकार तब भी कर लेंगे, नॉर्मल स्कैन को भी साफ सुथरा स्कैन कर देना और अस्वीकार नहीं किया जाएगा उसको, ठीक है। तो इसमें मतलब यहाँ पर अगर मैं पढ़ें, क्योंकि हिंदी तो यार मुझे लग रहा है गूगल ने गड़बड़ कर दी है, तो DigiLocker for certificate that are available on DigiLocker, otherwise normal scan upload is accepted and will not be rejected. Normal scan accepted है, रिजेक्ट नहीं होगा, ठीक है, उसकी चिंता मत करना। दूसरी बात है बच्चों, जो आगे की बात इन्होंने बोली है कि ये सत्रह, पहले सत्रह अठारह दी थी, सत्रह अठारह को अब बढ़ा करके बीस तक कर दिया गया, दो दिन और विस्तारित किया गया इस डेट को। तो ये भी इन्होंने किसके माध्यम से दी है, अपने ट्विटर के माध्यम से दी है, जिसको एक्स बो-, नाम बोल दिया है, अब तो ट्विटर का नाम भी एक्स हो गया है। चलो अब आगे अगर बोलें कि भैया जो आप ये कह रहे हो सर कि जो किसी भी कॉलम में एडिट हो जाएगा, तो ये भर्ती बोर्ड ने बोला है क्या? भर्ती बोर्ड ने फिर अपने ट्विटर पर बोला कि क्वेरी ये है बच्चों की कि मेरा फॉर्म पूरा सही है, बस आधार कार्ड नंबर में एक डिजिट गलत हो रखी है, जब करेक्शन विंडो खुले तो उसमें करेक्शन हो जाएगा या नहीं। तो ऐसे बहुत सारे मैसेज उन पे गए, सर मेरे नाम में गलती होगी इसमें करेक्शन होगा या नहीं, मेरे फादर नेम में गलती होगी इसमें करेक्शन होगा या नहीं। लगभग हर कॉलम के उनके पास मेल पहुँच गए बच्चों के। अब उनको लगा कि भैया ये तो सब में ही करना पड़ेगा, नहीं बच्चे कान खा जाएँगे। Application edit will be enabled on seventeenth and eighteenth, पहले ये दोनों दिन था, बीस तारीख तक है। For all stages completed and registered application all fields are allowed for editing. सारे फील्ड अलाउड हैं किसी भी एडिट के लिए, ठीक है। चलिए बहुत अच्छा कर दिया, तो बच्चों की ये समस्या भी खत्म। अब एक समस्या बच्चों के सामने भी समस्याओं की झड़ी लगी हुई है। एक बच्चे ने ऐसा फॉर्म भर दिया, आवेदक का पहला नाम केएम। हमारे यूपी में केएम बहुत लगाती हैं लड़कियाँ, के एम कुमारी, इसका मतलब होता है कुमारी ज्योति, और आगे सरनेम कुछ है नहीं, तो उन्होंने पहले नाम में भर दिया के एम, अंतिम नाम में ज्योति, और आवेदक का पूरा नाम तो उसने बिल्कुल सही लिखा के एम ज्योति। लेकिन बच्चों जो तरीका है, लास्ट नेम होता है सरनेम के लिए, ज्योति किसी का सरनेम नहीं हो सकता, नाम हो सकता है। तो आपको यह लिखना चाहिए था यहां पर ही के एम ज्योति, ये ज्यादा सही रहता बजाय इसके। हालांकि यह भी कोई गलत नहीं है, क्योंकि यहां आपने पूरा नाम लिख के, इसलिए ही शायद भर्ती बोर्ड ने ये सोच के ही ये कॉलम बनाया गया होगा ताकि बच्चा यहाँ पूरा नाम दे सके हमें। तो वैसे ये लिखना चाहिए था और वो यहां फिर सेम आएगा, ये कॉलम खाली छूटना चाहिए था, कायदे में खाली होना चाहिए, ठीक है। तो ये एक तरीका होता है। यहां आपने जो लिखा बिल्कुल सही है, ये चीज वहां लिख जाएगी तो ज्यादा सही रहेगा मेरे ख्याल से। वैसे अगर इसको ऐसा भी छोड़ दिया जाए तो बहुत बड़ी गलती नहीं है, भर्ती बोर्ड समझ जाएगा कि यहां आपका नाम उनको दिख रहा है। ये कॉलम नहीं होता तो मैं फिर आपको वही जोड़ देता, फिर तो गलत था ये, ठीक है। पर फिर भी आप ऐसे कर देंगे तो ज्यादा सही है। आगे मार्कशीट और सर्टिफिकेट, इनमें से क्या स्कैन करें, ये बच्चों को बहुत कंफ्यूजन है। बेटा मार्कशीट के लिए अंक पत्र बोला जाता है और जो सनद है उसके लिए सर्टिफिकेट बोला जाता है। तो जो स्कैन करने के लिए उन्होंने मांगा है ना 10वीं की और 12वीं की, वो सनद के लिए ही मांगा है, वो मार्कशीट स्कैन मत करना। वहां जो स्कैन की जगह है ना, वहां केवल सर्टिफिकेट स्कैन होंगे, 10th का भी और 12th का भी। और एक जो आगे क्रमांक, एक, एक जगह क्रमांक भरवा रहा है, है ना, तो वहां तो, वहां तो ऐसे लिख रहा है अंक पत्र स्लैश प्रमाण पत्र या मार्कशीट स्लैश सर्टिफिकेट, वहां तो आप कोई से का भी डाल दो, वो तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो स्कैन करवाएगा, स्कैन चार डॉक्यूमेंट्स हो रहे हैं ना बच्चों, तो उन चारों में सर्टिफिकेट ही करना आप स्कैन। चार में तो एक मूल होगा, एक जाति होगी और दो आपके ये होंगे, एक 10वीं की सनद, एक 12वीं की सनद। अब किसी किसी बच्चे की दोनों चीज एक में ही है, एक ही डॉक्यूमेंट्स है, मार्कशीट सनद एक ही है, दोनों चीज, तो, तो और अच्छा है, उसको तो कोई कंफ्यूजन ही नहीं है, उसी को स्कैन करना है, ठीक है। चलिए, अब ये बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन एक ये भी है, क्योंकि कॉलम में ये भी भरवाया गया था मूल निवास को प्रदत्त करने वाला अधिकारी कौन है, अधिकारियों के नाम वहां पे एसडीएम है, तहसीलदार है, डीएम है, इस तरह से ऑप्शन भी आ रहे थे। तो मूल निवास मैंने अगर मूल निवास मंगवाया और देखा तो मूल निवास तो सबके में एसडीएम ही है मेरे ख्याल से, है ना। और जो ओबीसी सर्टिफिकेट है ना, वो किसी किसी का एसडीएम दिख रहा है, किसी किसी का तहसीलदार दिख रहा है, तो वो अपने हिसाब से भर देंगे। ईडब्ल्यूएस में मेरे ख्याल से सब जगह तहसीलदार ही है, तो मैं आपको दिखा भी देता हूं। मैंने एक ओबीसी के बच्चे का मूल निवास मांगा, तो निवास प्रमाण पत्र में तो आप ये यहां से चेक करेंगे कि कौन किसने आपको जो है प्रदत्त किया है। ये सक्षम अधिकारी स्लैश उप जिलाधिकारी डिजिटल हस्ताक्षरित, यानी ये उप जिला उप जिलाधिकारी द्वारा हस्ताक्षरित है, और यहां भी उप जिलाधिकारी द्वारा प्रदत्त सामान्य निवास प्रमाण पत्र, तो यहां भी उप जिला अधिकारी आ गया। उप जिलाधिकारी को ही एसडीएम बोलते हैं, तो ये तो मूल निवास तो एसडीएम ही जाएगा। अब जाति प्रमाण पत्र मैंने ओबीसी का ही देखा ये, तो मेरा नाम राशि है भाई ये अंकित भाटी, तो ऐसे मत सोचना कि मेरा है, ठीक है। तो ये जो है इसमें आपको ना तो ये दिया कि कार्यालय उप जिलाधिकारी, ऐसा कुछ नहीं दिखा। उत्तर प्रदेश की पिछड़ी जाति के लिए जाति प्रमाण पत्र है बस, यूपी का ही जाति प्रमाण पत्र चलेगा, ये क्लियर है, सेंट्रल का यहां नहीं चलेगा। और इस डेट से पहले बना हुआ होना चाहिए, वो भी बिल्कुल सही है। इस बच्चे का 4 जनवरी 2024 का है, इसने नया ही बनवाया है। और भाई ये जो है डिजिटल हस्ताक्षरित, जब आप देखते हैं सक्षम अधिकारी स्लैश तहसीलदार डिजिटल हस्ताक्षरित, तो ये तहसीलदार का आ गया है। तो ओबीसी प्रमाण पत्र यहां तहसीलदार ने जारी किया है, तहसीलदार, ठीक है, तहसीलदार। चलिए, तो ये डाउट भी क्लियर। क्या हुआ? हाँ, बच्चों को ये डाउट है कि मेरा जो ओबीसी है वो बहुत पुराना बना हुआ है, 2018 का है, 17 का है, तो क्या वो चल जाएगा? जी नहीं चलेगा, क्योंकि इन्होंने साफ साफ लिख दिया था। और बच्चों मैंने भी आपको साफ साफ बताया था कि 1 अप्रैल 2023 के बाद का और 16 जनवरी 2024 से बीच का आपका जाति प्रमाण पत्र, स्पेशली ओबीसी और ईडब्ल्यूएस, सिर्फ दो। अगर मैं बात करूं एससी एसटी के सर्टिफिकेट की या मूल निवास की, ये चल जाएंगे पुराने भी, क्योंकि इनके लिए कोई डेट नहीं दी गई है। सिर्फ दो प्रमाण पत्र ओबीसी और ईडब्ल्यूएस, ये 1 अप्रैल 2023 के बाद के और 16 जनवरी 2024 से पहले के। क्लियर है, स्पष्ट है, कोई डाउट अब नहीं रहना चाहिए। हाँ, कुमारी ज्योति की जगह आपने केएम नहीं लगाया, ज्योति लिख दिया है सिर्फ, तो भी ठीक है, वो टेंशन मत लीजिए।
अब बच्चों फोटो पे आते हैं, क्योंकि ज्यादातर बच्चों की ये क्वेरीज हैं कि सर फोटो बैकग्राउंड मेरा ये है, मेरा वो है, मेरा ब्लू है, मेरा रेड है। बच्चों वैसे तो एसएससी का अगर मैं जहां तक जानता हूं एसएससी के बारे में, वो वो भी ऐसे ही लिखते हैं, व्हाइट और ग्रे ही होना चाहिए, लेकिन वो रेड वाला भी एक्सेप्ट करते हैं, वो ब्लू वाला भी एक्सेप्ट करते हैं। लेकिन मैं भर्ती बोर्ड की अगर बात करूं यूपी के की, कि आप मेरा ब्लू वाला बहुत अच्छा फोटो आ रहा है जी, एकदम साफ सुथरा है, मेरा जो है ये फोटो आ रहा है वो बहुत साफ सुथरा है। बच्चों इसमें रिस्क है क्योंकि उन्होंने लिखा है नोटिफिकेशन में साफ। अब मैं ये नहीं कह सकता एसएससी ने एक्सेप्ट कर लिया तो UP Police भी उसे एक्सेप्ट करेगी, और नहीं करेगी तो उनके पास कारण है, क्योंकि भर्ती बोर्ड में ऐसा नहीं है सब लोग जब डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करेंगे ना तो अलग-अलग बोर्ड में अलग-अलग लोग बैठे होंगे, अलग-अलग ग्राउंड में जब आपके डॉक्यूमेंट्स चेक होंगे। एक ग्राउंड में बहुत सारे मानसिकता के लोग बैठे हुए हैं चेक करने, तो एक जगह तो चलाया जा रहा है, दूसरी जगह नहीं चलाया जा रहा है, तो फिर आप उनसे लड़ नहीं सकते। वो कहेंगे देखो मैं तो नोटिफिकेशन लेके बैठा हूं, मैं तो इसके अकॉर्डिंग ही चलूंगा। एक कह रहा है यार साफ सुथरा तो आ रहा है, क्या दिक्कत है। तो बच्चों वहां अगर उस स्थिति से आप बचना चाहते हो तो फोटो में फिर करेक्शन कर देना, ग्रे और व्हाइट कर देना बच्चों। ये बैकग्राउंड मतलब जैसे मैं फोटो खिंचवाऊं तो मेरे पीछे या तो ग्रे पर्दा हो या व्हाइट पर्दा हो तो बेस्ट है, ठीक है। तो आपका कंफ्यूजन खत्म हो जाएगा पूरी तरह से। अब मैं बात करता हूं सिग्नेचर की। तो बच्चा सिग्नेचर जो है इन्होंने जो लिखा है नोटिफिकेशन में वो ब्लैक इंक में लिखा है, बहुत सारे बच्चों ने ब्लू इंक में भी कर दिया है, बहुत सारे ने नहीं पढ़ा वो, तो वो करेक्ट करें या ना करें बच्चे, फिर वही बात आती है। हालांकि यहां अगर सिग्नेचर में आपका ब्लू इंक में या ब्लैक इंक में एक्सेप्ट हो गया फॉर्म में और एडमिट कार्ड आ गया तो फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, फिर आगे दिक्कत भी नहीं आनी इस पे। पर आएगा एडमिट कार्ड या नहीं आएगा, मुझे लगता है आ जाएगा सबका, क्योंकि अगर आपने ब्लू इंक में किया है, साफ सुथरा साइन हो रहा है, कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। पर बोर्ड अपनी सहूलियत के लिए, क्योंकि जब प्रिंट आउट निकालता है तो ब्लू वाला कई बार प्रिंट आउट बहुत लाइट आता है, ब्लैक वाला बहुत डार्क आता है, तो इसलिए उन्होंने ब्लैक ही दिया है। बाकी ओरिजिनल से तो ब्लू से ही लगते हैं, नहीं तो है ना बच्चों। पर बाकी कोई बात नहीं, अगर उन्होंने ब्लैक बोला है तो आप ब्लैक से कर दें, इसमें कोताही ना बरतें। अब सिग्नेचर को भी हम साइन हिंदी में करें, इंग्लिश में करें, भाई मुझे लगता है यूपी में कोई दिक्कत नहीं है, आप कोई से भी कर दें। वैसे साइन इंग्लिश में कर लें तो कोई बुरा नहीं है, पर आप हिंदी में भी करोगे तो यहाँ चल जाएगा, दोनों में मत करना, ठीक है। चलो, क्योंकि दोनों के लिए उसने बोला नहीं है। अब फोटो में एक बच्चा तो कह रहा था सर, एक बच्ची थी उसके बालों से कान ढक रहे थे उसके, सर फोटो में दोनों कान दिखने चाहिए, ये आपने बोला था, मेरे तो बालों में ढक गए। टेंशन मत लो, वो इसलिए है कि कोई ऐसे खिंचवा रहा है दोनों कान, अब एक कान उसका दिख ही नहीं रहा, तो ये तिरछे ना खिंचवाओ आप, इस वजह से वो ऐसा बोलते हैं, ठीक है। बाकी बालों में ढक गए कोई बड़ा इशू नहीं है, कान नहीं देखने उनको आपको, वो मेडिकल में चेक कर लेंगे। पर बच्चों ये जो है ना, जैसे स्कार्फ टाइप इस तरह से, तो ये थोड़ी सी दिक्कत करेगा, ठीक है। ये लड़कियों के केस में थोड़ा सा ये देख लेना कि अगर आप, क्योंकि ये कैप का काम कर देगा और कैप के लिए वो फॉर्म, फोटो एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं बच्चों। मान लो हो सकता है ये एक्सेप्ट हो जाए, पर इसमें प्रोबेबिलिटी है, संभावना है कि ये वो रिजेक्ट भी कर दें, तो ऐसा काम मत करिए, ठीक है। तो जहां जहां अब आपको मैंने बता दिया है कि भाई क्या क्या आपको करेक्ट करना चाहिए, जरूरी है, और जिनमें बच्चों के बहुत सारे चीजें दिक्कत कर रही थी। एक बच्चों अगर मैं फॉर्म की संख्या देखूं, फॉर्म्स कितने भरे गए हैं, फॉर्म्स की संख्या, बच्चों अभी संख्या का अंदाजा लगाना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन जो फर्स्ट रजिस्ट्रेशन बिना फीस के जो कर देते हैं उनमें से बहुत फिर फीस जमा करेंगे, कुछ ऐसा हो सकता है ना करें। तो ये शुरू के दिन का रजिस्ट्रेशन है, फर्स्ट डे, फर्स्ट डे का है एक बच्चे का, और ये लास्ट डे का है, ये लास्ट डे का है। अब जो फर्स्ट डे का है वो एक करोड़ दस लाख, इतने डिजिट से उन्होंने शुरू किया ही था, तो एक करोड़ दस लाख दो हजार आठ सौ उन्यासी, और ये एक करोड़ उनसठ लाख इकतीस हजार दो सौ नवासी। अगर मैं इन दोनों का अंतर करूं तो उनचास लाख के आसपास रजिस्ट्रेशन बनता है। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा उनचास लाख फॉर्म है, पर मैं ये कह रहा हूं उनचास लाख ने फॉर्म भरा, फर्स्ट रजिस्ट्रेशन करा, किसी ने सेकंड भी कर दिया होगा इसमें, वो दो बार काउंट हो गया है, दो दो फॉर्म भर दिए होंगे। पहले में गलती होगी, फीस जमा नहीं करी, मैं दूसरा ही कर देता हूं, फिर उसने उसमें फीस जमा कर दी होगी। तो अगर मैं देखूं तो भाई मुझे ऐसा लग रहा है करीब करीब कि बच्चा करीब करीब 35 से 40 लाख के बीच में फॉर्म भर गए हों। इतने फॉर्म तो मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद होंगे ही होंगे, जो बहुत बड़ी संख्या है। UP Police में ऐसा शायद ही कोई बच्चा बच रहा हो, हाइट पाइट देख ही नहीं रहे बच्चे, मैंने बारहवीं कर ली भरूंगा फॉर्म, ऐसे बालक ने सबने फॉर्म भर दिए होंगे। ठीक है, कोई साठ हजार वैकेंसी है, बार बार थोड़ी ना आती है। तो इस तरीके से बच्चों में एक थोड़ा सा एक्साइटमेंट हुआ और उन्होंने फॉर्म तो बहुत भारी संख्या में भर डाले हैं।
आगे उन्हें पता चलेगी, बहुत सारे बच्चे नहीं जाएंगे जिन्हें पता है यार मेरी तो हाइट नहीं थी, बस डाल दिया तो चार सौ रुपये ही तो जा रहे थे। ठीक है, तो भाई ये रहा पूरा डेटा। अब आपको मैं अपनी तरफ से थोड़ी सी जानकारी दे देता हूं कि हम लोग तैयारी तो करवा ही रहे हैं बच्चों, अपने बैच से भी, यूट्यूब से, फ्री में भी, सब तरह से हम तैयारी कराने में एकजुट हैं। बच्चों ये हमारी तरफ से मिनी मॉक जो पंद्रह जनवरी को ही शुरू किए गए हैं, ये Rojgar with Ankit ऐप पर फ्री हैं। फ्री में बहुत सेवा करूंगा आपकी, आपके एग्जाम तक आप देख लेना। सिलेक्शन देना है पर आपको बेटा इसमें क्या होता है कि मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे हिंदी और जीएस के मिनी मॉक मिलेंगे आपको। हिंदी सैंतीस क्वेश्चन आते हैं, जीएस अड़तीस, उतने ही मिलेंगे। इसके लिए हम पंद्रह मिनट दे रहे हैं हिंदी के लिए, जीएस के लिए तेरह मिनट। ऐसा करने से मिनी मॉक से जिन बच्चों का टाइमिंग कम पड़ता है, टाइमिंग मैनेज हो जाएगा, ये गारंटी है। आपको ये पता लगने लगेगा कि मेरे को हिंदी को कितना ही समय देना है, इससे ज्यादा देना भी नहीं है। पंद्रह मिनट हिंदी में मोर देन सफिशियंट है, तेरह मिनट जीएस के लिए बहुत है, क्योंकि जीएस में आपको वैसे भी बीस पच्चीस क्वेश्चन ही पल्ले पढ़ने हैं, तो ज्यादा टाइम देने का यहाँ अर्थ नहीं है। ट्यूसडे और थर्सडे ये आपका रहेगा मैथ्स और रीजनिंग का। मैथ्स के आपके बीस क्वेश्चन, रीजनिंग के पचपन क्वेश्चन, इनके लिए हम लोग दे रहे हैं आपको पैंसठ मिनट और मैथ्स के लिए हम लोग आपको दे रहे हैं सत्ताईस मिनट बीस क्वेश्चन के लिए। ठीक है, अभी रैंक में थोड़ी समस्या चल रही है मिनी मॉक में, वो भी कल तक या आज शाम तक दूर हो जाएगी। ठीक है, ये जीडी का जो है मिनी मॉक है, अगर आपको देखना है तो। और बच्चा करेक्शन मैंने बोल दिया है, वैसे खूब अच्छे से बोल दिया है, करेक्शन वन टाइम ही होगा, बस वन टाइम। जब आप करेक्शन कर रहे हो तो वहां लिखी भी आ रही है, सिर्फ वन टाइम करेक्शन होगा, बार बार नहीं कर सकते कि ओह आपने कहा ये सबमिट कर दिया इतना इतना करेक्ट करके, ओ यार ये गलती तो रह ही गई, फिर आप नहीं कर सकते करेक्शन। इसलिए जब करेक्शन कर रहे हो तो फॉर्म को एक बार पूरा चेक कर लेना धुराधुर, और वो लोग भी चेक कर लें जो ये माने बैठे हैं कि मेरा फॉर्म तो बिल्कुल सही है। प्लीज सब लोग चेक कर लें एक बार, क्योंकि अभी मौका है, फिर नहीं रहेगा। धन्यवाद, नमस्कार।